अगर आप लोग भी अच्छा सस्ता और टिकाऊं टीवी वोल्टेज स्टेबलाइजर का सर्च करते हुए इस वीडियो के अंदर आए हैं, तू यकीन मानिए आप लोगों की तलाश पुरी हुई, क्यूंकि इस वीडियो मी हम आप लोगों को वीगाड वोल्टिनो मैक्स का ए तू सबसे पहले बिना दीरी किये, आप लोगों को मैं दिखाती हूँ, वीगाड वोल्टिनो मैक्स टीवी वोल्टेज स्टेबलाइजर जी हाँ ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये जो TV Voltage Stabilizer है विगार वोल्टिनो मैक्स का इसे Amazon से आप पर्चेस कर सकते हैं बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन मी मिल जाएगा आप वहां से पर्चेस कर सकते हैं तू अब बात करते हैं इस TV Voltage Stabilizer के description, specification और हर वो technical details जो आपको हर एक TV Voltage Stabilizer खरिदने से पहले मालूम होना चाहिए तू TV Voltage Stabilizer कुछ ऐसा दिखता है जो की आता है ब्लैक कलर में इसको हमने Amazon से पर्चेस किया है तीन हजार रुपए में इसका मॉडल नेम है Vigard Voltino Max TV Voltage Stabilizer तू सबसे पहले हमें बॉक्स मीं Vigard की ब्रैंडिंग देखने को मिलता है और साथ मीं यहां दो येर्स की वोरेंटी भी मिल जाता है हमें और सामने मशीन का डाइग्राम भी दिखाया गया है कि अंदर मशीन कैसे होगा बॉक्स के बैक में हमें Vigard का Registered Office, इनका मेल और इनके वेबसाइट के बारे में बताया गया है उपर इस तरफ हमें इसका MRP दिखाया गया है जो की 3770 रुपए हैं बॉक्स को ओपन करते है बॉक्स के अंदर हमें यूसर मैन्यूल और वोरेंटी कार्ड देखने को मिलता है आप यहां पॉस करके देख सकते हैं फिर यहां हमें Stabilizer Wall Mounting Procedure भी बताया गया है आप यहां भी पॉस करके एक बार जरूर पढ़ ले तू TV Voltage Stabilizer को हम बाहर निकालते हैं सामने की तरफ हमें विगार की ब्रैंडिंग दिखाई देती है यह आता है Matte Black Color Me बात करें इसके Features के बारे नीट्टू यह Voltage Stabilizer 140 cm की TV यानी की 55 इंचेस तक के TV को ही सपोर्ट करता है Capacity is Voltage Stabilizer की 3 Amperes की है Input Voltage Cut-Off minimum 90V है और maximum 290V है Cabinet पूरा Graphically LED डिस्पले के साथ आता है Voltage Stabilizer के Side View में आपको 2 Plug and Socket मिल जाएंगे आप इसके First Plug में HD और SD Setup Box या फिर Gaming Console या फिर Home Theater जैसे Appliance अड़ कर सकते हो और इसके दूसरे Plug में आप Smart LED या फिर LCD या फिर OLED या फिर 3D TV एड़ कर सकते हो इस Voltage Stabilizer में हमें Built-in Thermal Overload Protection मिल जाएगा जिसे हमारा कोई भी Appliance Voltage कम ज्यादा होने के बाद जलेगा नहीं तू जनरली इस Voltage Stabilizer का First Impressions, Look और Build Quality मुझे काफी Impressive लगा है बात करते हैं इसके वोरेंटी के बारे में तू दो साल की वोरेंटी मिलती है हमें तू गाइस अगर आपके वहां भी Voltage का प्रॉबलम होता है तू आपके लिए ये Voltage Stabilizer परफेक्ट है इसकी प्राइस 3,000 रुपए है Amazon से आप Purchase कर सकते हो Link Description और Comment Section भी मिल जाएगी आपको